Hi friends, welcome back to my channel. आज हम ये बात करने वाले हैं कि नेक्स्ट वीक हमारी क्या प्लानिंग होनी चाहिए, क्या स्ट्रेटजी बना के हम कैरी कर सकते हैं position, because the coming week is the last expiry of the month and the expiry passed away, you know it was highly momentum. You know आपने देखा एक जो सपोर्ट लेवल था उसको ब्रेक करने के बाद Nifty वहाँ से एक शार्प वी शेप रिकवरी आपको देखने को मिली। ओके, तो आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि नेक्स्ट वीक में आपका Nifty Banknifty का लेवल क्या हो सकता है और कौन सी स्ट्रैटेजी पे आप काम कर सकते हैं, करेक्ट। सबसे पहले हम Nifty पे थोड़ा सा देख लेते हैं कि Nifty में हम क्या कर सकते हैं। सी, अभी जो लास्ट वीक में जो मोमेंटम हुआ ना, 15,500 का लेवल ब्रेक नहीं करना था इसको, ये वाला लेवल, ये जो लेवल ब्रेक करने के बाद आप देख रहे हो यहाँ से जो मोमेंटम आया है ये बहुत शार्प फॉल देखने को मिला। This was a very good support, but still ये ब्रेक करने के बाद हम ये देख रहे थे कि 540 का लेवल ब्रेक नहीं करना चाहिए और यहाँ पे लोगों ने बाइंग भी करी थी। आप देखो यहाँ पे आपको थोड़ी सी बाइंग दिखेगी, बट ये सस्टेन नहीं करने के बाद यहाँ से देखो कितना लंबा फॉल आया, सीधा 490, 442 को टच करके आई Nifty, ओके, फ्यूचर में। और एट the same time यहाँ से ही आपको वी शेप रिकवरी देखने को मिली है। एंड लुक एट this, ये हमने जो फिफ्टीन मिनट्स का चार्ट हम देख रहे हैं, ये लेवल हमने उसके बाद जो रेजिस्टेंस लेवल ये हमारा था, ये ब्रेक करने के बाद, ये रेजिस्टेंस लेवल भी ब्रेक करने के बाद Nifty क्लोजिंग हुई 15,723, which was completely unexpected expiry. We are thinking के Nifty की एक्सपायरी पंद्रह हज़ार सात सौ, छः सौ साठ, सात सौ या फिर आठ सौ इन बिटवीन एक्सपायरी हो सकती है, but this was something like कि 700 के आसपास एक्सपायरी हुई, but second day second day आपको हाईली मोमेंटम देखने को मिला। एक ये यहाँ पे स्टॉप लॉस काटने के बाद Nifty बहुत अच्छा रिकवरी दिया और अपसाइड क्लोज हुई। And same thing happen in Bank Nifty. Look at the Bank Nifty chart, इसमें आपको कुछ ज़्यादा ही फॉल देखने को मिला। देखो Banknifty में बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है Banknifty मुझे, मेरी बाइंग पोजीशन कैरी है, पोजीशन is hedge. अभी ये जो फॉल हुआ इसमें मेरी पोजीशन कैरी है, पोजीशन हेज है तो कोई परेशानी नहीं है। आप ये देखो ये वाला जो शॉर्ट, ये वाला जो लेवल है ना जहाँ से Banknifty घूमी है, ये देख लो 34,126। हालांकि Banknifty ने ये लेवल ब्रेक किया कैश में 33,900 का कुछ लेवल बना के और वहाँ से वी शेप रिकवरी मारा। हम देखो रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर क्लोज हुआ है। सी आ, मेरा क्या व्यू था कि Banknifty 34,444 का लेवल ब्रेक नहीं करेगा, बट वो लेवल ब्रेक करने के बाद एक बहुत ज़बरदस्त शॉप फॉल आया, बट ये फॉल यहाँ पे संभल गया।
और Nifty और Banknifty मेरा मेरा जो लेवल है चौंतीस हज़ार चार सौ चौवालीस उसके ऊपर बंद हुई है। लुक एट this now जब तक चौंतीस हज़ार चार सौ चौवालीस का लेवल Banknifty सस्टेन करता है तो उसके बाद एक छोटा सा हर्डल है पैंतीस हज़ार एक सौ समथिंग, पैंतीस हज़ार एक सौ चालीस के आसपास। ये लेवल ब्रेक करने के बाद आपको बहुत अच्छा मोमेंटम देखने वाला मिलने वाला Banknifty में। What I am thinking is, what my view is on Nifty and Banknifty, Nifty in coming week, which is the last expiry, may hit uh, 16,000 and above. 16,050 के आसपास, 16,000 के आसपास एक्सपायरी हो सकती है, 16,000 के आसपास एक्सपायरी हो सकती। तो uh, अगर कोई uh, ऐसी न्यूज़ ना आ जाए, जैसे लास्ट टाइम अदानी में न्यूज़ आ गई थी, या ऐसी कोई you know कोई बड़ी न्यूज़ ना आए और तो Nifty आपको बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ से अपसाइड देने वाला है। ऑल्दो आपको ध्यान रखना है, क्योंकि आप ये मत भूलना कि मार्केट नेक्स्ट वीक भी बहुत हाई मोमेंटम रहने वाला है, ठीक है। लास्ट एक्सपायरी है, मोमेंटम बहुत ज़बरदस्त रहने वाला है, इसलिए आप जो भी ट्रेड करो आपकी पोजीशन हेज होनी चाहिए हंड्रेड परसेंट, ठीक है। आपके लॉस कैपेसिटी के अकॉर्डिंग आप अपनी पोजीशन ओपन रख सकते हो, बट अगर आप नेकेड काम कर रहे हो तो भी आपकी पोजीशन में स्टॉप लॉस डला होना चाहिए। लास्ट वीक क्या हुआ, लोगों ने पंद्रह हज़ार चार सौ चालीस, पंद्रह हज़ार चार, सॉरी, पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास, पाँच सौ चालीस के आसपास बाइंग करी और स्टॉप लॉस लगाया था पंद्रह हज़ार पाँच सौ के आसपास का, और स्टॉप लॉस के साठ पॉइंट नीचे नीचे जाके आई है Nifty, ठीक है। तो अभी ऐसे बाजार में मार्केट स्टॉप लॉस खूब खा के जा रहा है, तो आप हेजिंग करके काम कर सकते हो। Next next week what I am thinking is कि अगर आपको कम रिस्क लेके काम करना है, आप बुल कॉल स्प्रेड में काम कर सकते हो, ठीक है। पंद्रह हज़ार सात, पंद्रह हज़ार छः सौ की कॉल ऑप्शन देख लेते हैं। पंद्रह हज़ार सात सौ के आसपास Nifty क्लोज हुई, पंद्रह हज़ार सात सौ। हालांकि बुल स्प्रेड हमने कैरी भी किया है, Banknifty बाई करके कैरी किया है, बुल स्प्रेड is carried. अब इसमें ये एक लॉट बाई कर लो। अब इसमें डिफरेंस कितना रखना चाहते हो, पचास पॉइंट का रखना चाहते हो या फिर हंड्रेड पॉइंट का? हंड्रेड पॉइंट का रख सकते हो आप। पंद्रह हज़ार आठ सौ की कॉल ऑप्शन सेल कर दो, ठीक है। तो इसमें आपको थोड़ा सा मार्जिन मिल जाएगा। ये प्रॉफिट एंड लॉस आप देख रहे हो one is to one ratio है, बट मैं मार्केट में बुलिश हूँ। अगर मार्केट अपसाइड क्लोज होता है तो ये वाला प्रॉफिट मेरे को यहाँ पे मिलने वाला है। बीस हज़ार के आसपास आपको क्या है, आपका प्रीमियम यूटिलाइजेशन है। एक ये एक स्ट्रैटेजी आप बना सकते हो। अदरवाइज I would suggest कि आप इस स्ट्रैटेजी पे काम करो। आप देख लो मंडे बाज़ार क्या खुलता है। I hope कि मार्केट फ्लैट टू पॉजिटिव खुलना चाहिए। Let's see क्या होता है। Nifty आप बाई कर रहे हो, Nifty बाई करके साथ में आप ऑप्शन हेज मार दो। Nifty क्या लेवल पे बाई कर रहे हो आप, आप इसको हटा देते हैं।
पंद्रह हज़ार सात सौ पचास वाली एक पुट डाल दो, कितने पे? ये लगभग एक सौ छः रुपये के आसपास मिल रही है आपको। सो, आपका रिस्क यहाँ पे आप देख लो छः हज़ार दो सौ छब्बीस रुपये के आसपास का रिस्क है, बट अपसाइड अगर मार्केट चलता है, ठीक है, अगर मैं ये कह रहा हूँ कि सिक्सटीन थाउजेंड फिफ्टी के आसपास या सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास मार्केट एक्सपायर हो सकता है, तो आपका प्रॉफिट यहाँ पे बहुत अच्छा बनने वाला है, ठीक है। ये प्रॉफिट आपका डबल भी हो सकता है, बट आपका लॉस ये रहेगा, बट डाउन साइड आप सिक्योर हो, कोई बड़ा मोमेंटम आ जाता है चार सौ पाँच सौ पॉइंट का, तो this will save you. तो Next Week में आप ये प्लान कर सकते हो Nifty में, this would be best plan. मैं ये करने वाला हूँ। और मैं Banknifty में क्या करने वाला हूँ, Banknifty में बताता हूँ आपको, क्योंकि Banknifty में मैं बुलिश हूँ, मेरी पोजीशन Banknifty में बाइंग कैरिड है with hedging, but I would suggest कि आप एक ये पोजीशन में भी काम कर सकते हो, प्रीमियम अच्छा मिल रहा है। पैंतीस हज़ार फ्यूचर चौंतीस हज़ार सात सौ के आसपास की क्लोजिंग आई है ना, तो आप ये भी कर सकते हो, बट इसका प्रीमियम बहुत कम है, इसमें थोड़ा रिस्क हो जाएगा, ये मत करो आप। चौंतीस हज़ार सात सौ की कॉल और पुट, देखो चौंतीस हज़ार सात सौ की कॉल पुट ये सेल करके काम कर सकते हो आप। थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा है, पर मैं बताता हूँ कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे ये स्ट्रेडल आप बना सकते हो, इसको एक बार यहाँ पे देख लेते हैं कि आपका रिस्क और रिवॉर्ड क्या रहेगा, फिर आप उसमें हेजिंग कैसे डाल सकते हो। थोड़ा आयरन फ्लाई टाइप, क्योंकि मार्केट का एक लिमिटेड मोमेंटम रह गया तो बहुत पैसा दे के आपको ये जा सकता है, बट आपको मार्केट में कॉशियस रहना है, इसलिए पोजीशन आपकी हेज होनी चाहिए, ठीक है। ये पोजीशन, ये कॉल सेल मारो, ये पुट सेल मारो, देख लो ये कुछ इस तरह ग्राफ यहाँ पे बन रहा है, और आपका लेवल देख लो क्या बना, चौंतीस हज़ार से लेके पैंतीस हज़ार तीन सौ, ठीक है। आपको एक हज़ार पॉइंट से भी ज़्यादा का आपको गैप मिल रहा है यहाँ, बट क्योंकि Banknifty है, ठीक है, पाँच सौ हज़ार पॉइंट मोमेंटम होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसमें। अगर ये पोजीशन आप बना रहे हो तो ना डेली डेली बेसिस पे ये पोजीशन बना के और प्रॉफिट मिल रहा है तो प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो। अदरवाइज आपको ये पोजीशन अगर कैरी करना है तो फिर इसको हेज मार दो यार, चौंतीस एक सौ की पुट से हेज मार दो। चलो देखते हैं क्या रहता है। थोड़ा सा फिर क्या है कि रेंज जो है बहुत कम हो जाएगा Banknifty में। सेम पोजीशन आप क्या कर सकते हो, नेक्स्ट एक्सपायरी वाले में एग्जीक्यूट कर सकते हो, फर्स्ट जून वाले, फर्स्ट जुलाई वाले में, उसमें आपको उसमें अच्छा पैसा मिल सकता है because premium is also well there. ये मेरे नेट को क्या हो गया, चौंतीस हज़ार एक सौ की पुट ऑप्शन, इसको आप बाई मारो एक सौ पंद्रह रुपये में, ये आपने बाई मारा, और ऊपर में कॉल आप पैंतीस हज़ार चार सौ वाली बाई मार दो। ये पोजीशन आपकी कुछ ऐसी बन जानी है, करेक्ट। इसको थोड़ा सा और अगर कम करते हैं हम पैंतीस तीन सौ, ये पोजीशन कुछ ऐसी हो जानी है आपकी। लुक एट this, ये आपका रेशियो होने वाला, बट थोड़ा सा आपका देखो अपसाइड में आ, मेरा जो रेजिस्टेंस लेवल है वो क्या है, पैंतीस हज़ार एक सौ चौवालीस, ये पैंतीस हज़ार एक सौ चौदह के आसपास आ रहा है। अगर ये लेवल ब्रेक करता है, देखो अगर ये स्ट्रैटेजी आप डाल रहे हो, ठीक है, तो आपका रिस्क क्या है चार हज़ार के आसपास का, और दस हज़ार इसमें आपको प्रॉफिट आ सकता है अगर मार्केट इन बिटवीन रह गया। लेकिन अगर मार्केट में आइदर साइड कोई मोमेंटम बड़ा आ जाता है तो इस पोजीशन में आपको बहुत ज़्यादा लॉस नहीं होने वाला। अगर मान लो मार्केट अपसाइड ज़्यादा जाने लग गया, मान लो अपसाइड बहुत एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल गया, तो इस पोजीशन में आप क्या कर सकते हो, ये कर लो, पैंतीस हज़ार तीन सौ की कॉल आपने बाई कर रखी है, बाद में एक पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार चार सौ की कॉल, एक लॉट इसको बाइंग मार दो। नहीं, अगर आपको लग रहा है ये लेवल ब्रीच होने वाला है, ठीक है, तो आप इस पोजीशन से, अगर ये लेवल आपको ब्रीच होता हुआ लग रहा है ना, अगर ये लेवल ब्रेक करता तो Banknifty में मोमेंटम अपसाइड ही रहेगा, तो आप पीछे से पुट ऑप्शन सेल कर सकते हो, जिसमें आपको लगभग पचास से साठ रुपए के आसपास प्रीमियम मिल जाएगा, सत्तर अस्सी रुपया। तो ये जो लॉस है ना, ये लॉस आपको नहीं लगने वाला है। अदरवाइज आप क्या कर सकते हो, देखो ये स्ट्रैटेजी आप दो तरह से बना सकते हो, या तो सिर्फ स्ट्रैडल सेल कर लो स्टॉप लॉस लगा के, या फिर आप गैप अप गैप डाउन से बचना चाहते हो पोजीशन कैरी करना, तो इस तरह से पोजीशन हेज करके कैरी करो। अदरवाइज Banknifty में भी क्या कर सकते हो, क्योंकि Banknifty में मोमेंटम बहुत हाई है, ठीक है, इसको हम यहाँ पे रिसेट करते हैं, जैसे मैंने Nifty में बताया था, अगर Banknifty एक ले रहे हो आप यहाँ पे, करेक्ट, ये स्ट्रैटेजी हंड्रेड परसेंट मेरे को ऐसा लगता है कि Next Week में प्रॉफिट देके जाने वाली। Banknifty में मोमेंटम अच्छा लग रहा है, Banknifty लगभग चौंतीस हज़ार सात सौ चौदह के आसपास, तो चौंतीस हज़ार सात सौ की पुट ऑप्शन आप साथ में बाई करके डाल दो, देख लेते हैं रिस्क क्या है। ये स्ट्रैटेजी मैं क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि मार्केट मेरे को लगता है कि अच्छा अपसाइड मोमेंटम रहना चाहिए। अगर अपसाइड मोमेंटम नहीं रहा तो आपका मैक्सिमम रिस्क क्या है आठ हज़ार दो सौ नौ रुपये के आसपास। अगर इस ये रिस्क लेने के लिए आप तैयार हो तो इस तरह की पोजीशन आप एग्जीक्यूट कर सकते हो, जिसमें आपका ब्रेक इवन क्या आएगा पैंतीस हज़ार के आसपास। उसके ऊपर Nifty Banknifty कहीं भी क्लोज होती है तो दैट इज़ योर प्रॉफिट, और इसमें आपको मार्जिन भी बहुत कम लगना है। सो I would suggest कि एक इस तरह की भी स्ट्रैटेजी एग्जीक्यूट की जा सकती है। ओके, बट एक बार मार्केट मंडे ओपन होने के बाद check your momentum, check the momentum of market and check your max loss. If you are ready to bear this loss then go for this kind of a strategy. Otherwise option strategy is well for you, जहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग, अ, रिस्क डिसाइड कर सकते हैं। ठीक है, Banknifty में और Nifty में सजेस्ट करूँगा, क्योंकि अगर मार्केट मुझे बुलिश लग रहा है तो आपको रिस्क थोड़ा कम रखना है तो बुल कॉल स्प्रेड जाइए। बुल कॉल स्प्रेड में भी ट्रिपल लेयर आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं, otherwise double layer is okay. एक बाई किया एक सेल किया, उसमें आप गैप रख सकते हो पचास पॉइंट का, सौ पॉइंट का, डेढ़ सौ पॉइंट का, जितना आपको रिस्क रखना है वो गैप रख सकते हो। So this is what you can do in next week.